नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vikas physical education study पर। मैं आपका साथी विकास लगातार खेल व शिक्षा की जानकारी के लिए बना हुआ हूँ आपके साथ। तो दोस्तों भाई एक भाई की रिक्वेस्ट आई थी, एक भाई ने पेपर भेजा था, कोई sports officer का ये एग्ज़ाम है और ये जो आपकी आगामी परीक्षा यूपीएलटी ग्रेड की और भाई जो ये हरियाणा के Htet, tgt, pgt और राजस्थान और अन्य जो परीक्षाएं हैं अन्य राज्यों की, सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों शुरू करते हैं ये एग्ज़ाम। एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक, एक्टोमॉर्फिक किसने दिए भाई? जॉन डीवी ने, क्रेस्मर ने, शेल्डन ने। तो ये किसने दिए भाई? एक्टो, मेसो, एंडो, एंडो गोल मटोल और भाई मेसो एथलीट बिल्ड और एक्टो भाई लंबे पतले। तो ये जो शेल्डन महोदय ने ये दिए, तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? शेल्डन, ऑप्शन सी। आगे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से व्यक्ति कौन सा व्यक्तित्व का सिद्धांत नहीं है? ट्रेट थ्योरी ऑफ पर्सनैलिटी है भाई, आइंजेक थ्योरी ऑफ पर्सनैलिटी ये भी है भाई, व्यक्तित्व का संज्ञानात्मक सिद्धांत, कॉग्निटिव थ्योरी ऑफ पर्सनैलिटी ये भी है, और व्यक्तित्व का क्रिया प्रसूत का अनुबंधित सिद्धांत ये नहीं है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ये इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। भाई 100 मीटर महिला बाधा दौड़ में बाधाओं की ऊंचाई कितनी होती है? 100 मीटर दौड़ में बाधाओं की ऊंचाई महिला के लिए होती है 100 मीटर और पुरुषों के लिए होती है 110 मीटर। तो महिलाओं के लिए ऊंचाई है जीरो पॉइंट आठ सौ चालीस मीटर, यानी कि जीरो पॉइंट चौरासी, तिरासी पॉइंट आठ भी है भाई कई जगह। और ये उल्टे सीधे कुतर्क मत किया करो भाई, ये इतना है ये इतना है। जहाँ तक हम जो गलती होती है उसे हम मान लेते हैं, हम ये तो नहीं कि भाई अपनी गलती नहीं मानते, गलती मिस्टेक जो काम करेगा उससे होगी, लेकिन ये नहीं भाई उल्टे सीधे कुतर्क करो। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, पतंजलि के योग सूत्र, पतंजलि महर्षि पतंजलि पुष्यमित्र शुंग जो शुंग वंश के राजा थे उसके दरबार में थे, इन्होंने योग सूत्र की रचना की और योग सूत्र में कितने सूत्र हैं? तो भाई इसका जो राइट आंसर है एक सौ छियानवे, one hundred ninety six, option C इसका राइट आंसर है। योग सूत्र के रचयिता महर्षि पतंजलि हैं, पुष्यमित्र शुंग के दरबार में ये थे और इन्होंने योग सूत्र की रचना की और अष्टांग योग पर बल दिया। योग, योग के आठ चरण बताए, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि।
आगे चलिए दोस्तों, प्रथम एशियन गेम उन्नीस सौ इक्यानवे दिल्ली में खेले गए थे। इनमें कुल कुल कितने देशों ने भाग लिया? भाई प्रथम एशियन गेम्स उन्नीस सौ इक्यानवे दिल्ली में हुए। जी डी सोंधी इनका जनक कहा जाता है। एक क्वेश्चन आ रहा है अभी बार बार, एवर ऑनवर्ड है इसका जो मोटो है वो एवर ऑनवर्ड है, ये याद रखिएगा एशियन गेम्स का। और इसका जो राइट आंसर है, जो प्रथम एशियन गेम्स में कितनी कंट्रीज ने भाग लिया, तो ग्यारह, इलेवन कंट्रीज ने इसमें भाग लिया। आगे चलते हैं दोस्तों, पीयूष ग्रंथि से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? पीयूष ग्रंथि होती है हमारे मस्तिष्क में, पिट्यूटरी ग्लैंड, इसे मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। इससे भाई कई जगह तेरह, कई जगह सोलह, सोलह अलग अलग जो ग्रंथियां हैं उनको सभी को ये नियंत्रित करती है और इससे विभिन्न प्रकार के हार्मोन जो हैं वो स्रावित होते हैं। तो इनमें से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन ये हार्मोन पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। आगे चलते हैं, मैक्सिला हड्डी कहाँ पाई जाती है? मैक्सिला हड्डी फेस में पाई जाती है। भाई हमारे फेस में चौदह हड्डियाँ होती हैं, आठ खोपड़ी में और तीन इस कान में, तीन इस कान में और एक गर्दन में। और भाई जो ऊपरी बाहू है उसमें चौंसठ और पैरों में बासठ हड्डियाँ होती है, आपको ये याद रखना है। हड्डियों का अध्ययन ऑस्टियोलॉजी कहलाता है। ये फेशियल बोन है, जाइगोटिक है, मैक्सिला है, ये सब कैसी बोन है? फेशियल बोन। आगे चलते हैं दोस्तों, अनैच्छिक पेशियों पेशियां अन्य नाम से भी जानी जाती हैं। इनवॉल्ट्री मसल अनैच्छिक, एक तो भाई ऐच्छिक जैसे हाथ पैर में जो मांसपेशियां हैं, अनैच्छिक जैसे कार्डियक मसल है और पेट के अंदरूनी जो सिस्टम है उनकी कुछ मसल हैं, हाथ वाथ इनकी, तो अनैच्छिक मांसपेशियां हैं जो हमारी जो हमारी कहने से कार्य नहीं करती। हाथ पैर की मांसपेशियां कुछ हैं जो हमारे कहने से कार्य करती हैं, यानी कि हमारे करने से कार्य करती हैं, और जो अपने आप कार्य करती हैं अनैच्छिक, उन्हें कैसी मांसपेशियां कहा जाता है? चिकनी पेशियां, स्मूथ मसल। ये इसका राइट आंसर है भाई। आगे चलते हैं दोस्तों, तीन प्रकार की मांसपेशियां भाई, ऐच्छिक, अनैच्छिक और कार्डिक हृदय की पेशियां। आगे चलते हैं दोस्तों, शारीरिक शिक्षा एवं मनोरंजन केंद्रीय सलाहकार परिषद कैबे पर, कैबे पर आप इसकी शॉर्ट फॉर्म याद रखिए। कैबे पर बहुत बार यह क्वेश्चन आया है और मैं अपनी सीरीजों में कम से कम पचास बार ही इसे करा चुका हूँ और पचास, उन्नीस सौ पचास में ही इसकी स्थापना हुई थी। ये इसका राइट आंसर है। शारीरिक शिक्षा मनोरंजन की केंद्रीय सलाहकार परिषद का गठन उन्नीस सौ पचास। आगे चलते हैं भाई, भारतीय खेल प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष होता है। भाई इस क्वेश्चन का पहले आंसर देते थे भारत का प्रधानमंत्री, अब देते हैं भाई भारत का खेल मंत्री। जो इसका आंसर पहले देते थे भाई भारत का प्रधानमंत्री और अब भारत का खेल मंत्री है, इसका राइट आंसर है। उन्नीस सौ चौरासी में साई की स्थापना हुई भाई। और भारतीय खेल प्राधिकरण है जो भारत की जो फेडरेशन है उन्हें आर्थिक सहायता देता है। आगे चलते हैं दोस्तों। खेल ही जीवन है, खेल ही जीवन है, यह धारणा किसने दी? फ्रायड ने क्या दी? वही मनोविश्लेषणवाद का सिद्धांत दिया। पॉलिटिक्स के जनक अरस्तु, जीव विज्ञान के जनक अरस्तु और जॉन डीवी ने ही कहा खेल ही जीवन है। प्रयोगवाद के जनक थे भी जॉन डीवी और कील पैट्रिक, आपको ये याद रखना। मैराथन दौड़, वह मैराथन दौड़ किसके नाम पर होती है? वह एक स्थान है, व्यक्ति है, स्पर्धा संस्था है। तो एक फिडेपिडीज नामक एक जो वो था व्यक्ति था यूनान में, उसके नाम पर ही यह होती है मैराथन दौड़। इसकी दूरी बयालीस पॉइंट एक सौ पचानवे मीटर। कितनी है भाई? बयालीस पॉइंट एक सौ पचानवे, बयालीस किलोमीटर एक सौ पचानवे मीटर, छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज इसकी ये दूरी है। आगे चलते हैं भाई। उपनिषदों का पुराना नाम क्या है? दूसरा नाम क्या है भाई उपनिषदों का दूसरा नाम भाई? वेदांत, ये इसका राइट आंसर है। 108 उपनिषद हैं, 18 पुराण हैं, 6 वेदांत हैं। दैत्वग्राग आद्यापि दोष बीजे केवलम योग सूत्र में के किस पाद, पाद में वर्णित है? भाई मुश्किल क्वेश्चन है ये, डीपली क्वेश्चन है, इतना डीपली शायद आपके एग्जाम में नहीं आएगा। और इसका जो राइट आंसर है वो है कैवल्य पाद। कैवल्य पाद में यह है जो सूत्र है ना, यह श्लोक है, योग सूत्र के कैवल्य पाद में वर्णित है। और योग सूत्र की रचना महर्षि पतंजलि ने दी थी। महर्षि पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के दरबार में थे और शुंग वंश के राजा थे पुष्यमित्र शुंग। इसने अशोक के एक लाख अभिलेख या शिलालेख को नष्ट कर दिया था भाई। इनका पुत्र हुआ अग्निमित्र, मालविका अग्निमित्र जो कालिदास की रचना हुआ उनके पुत्र और मालदेश की राजकुमारी मालविका के प्रेम पर आधारित है। आगे चलते हैं दोस्तों। कमर की शक्ति को मापा जाता है, कमर व पैरों की शक्ति किसके द्वारा मापी जाती है? डायनामोमीटर के द्वारा। ये इसका राइट आंसर है। स्टेडियोमीटर द्वारा क्या मापा जाता है? हाइट मापी जाती है। स्किन फोल्ड क्लिपर द्वारा वसा मापी जाती है और गोनियोमीटर द्वारा जोड़ों का कोण या और लचक मापी जाती है। आपको ये याद रखना। आगे चलते हैं भाई। पैलेस्ट्रा, पैलेस्ट्रा और डिडास्केलियम कहाँ प्रसिद्ध थे? एथेंस और स्पार्टा दोनों ही एथेंस में थे, स्पार्टा भी एथेंस का ही राज्य था। ए बी दोनों है भाई। इनों में, इनमें क्या था भाई? नृत्य और व्यायामशाला भाई, जो व्यायामशाला थी पैलेस्ट्रा और डिडास्केलियम, इनमें नृत्य, व्यायाम और अन्य जो खेलों का प्रशिक्षण दिया जाता था। आपको ये याद रखना।
काफ मसल का वैज्ञानिक, काफ पेशी का वैज्ञानिक नाम है, काफ मसल का वैज्ञानिक नाम है गैस्ट्रोमेनियस। गैस्ट्रोमेनियस कहाँ की मसल है भाई? ये पिंडली की मसल है हमारी, द्विपंखी है। ट्रेपजियस, ट्रेपजियस कहाँ की मसल है? हमारी कमर के जो गर्दन के पीछे जो कमर की मांसपेशियां हैं कंधे के साइड में, तो वे ट्रेपजियस हैं। पेक्टोरलिस मेजर छाती की मसल है, इसे थ्रोइंग मसल भी कहा जाता है। और बाइसेप्स ये हमारे ऊपरी बाहु की मसल है, जिसे देसी भाषा में कब्जा बोल देते हैं भाई। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, किसी नॉकआउट टूर्नामेंट में उन्नीस टीमें भाग ले रही हैं तो कितनी बाई दी जाएगी? उन्नीस से अगली जो पावर टू है वो क्या है? बत्तीस, और बत्तीस में से उन्नीस गए तो बाई रह गई तेरह। इसका सी इसका राइट आंसर है, नॉकआउट टूर्नामेंट का ये वो है। अगली जो पावर और पावर ऑफ टू है, जैसे सोलह है, सोलह से ऊपरली जो power two, power of two है वो है बत्तीस, और उसके बाद है चौंसठ, और बत्तीस के नीचे ही उन्नीस है, और बत्तीस माइनस में उन्नीस तो तेरह जो बाई इसमें दी जाएंगी। आगे चलते हैं दोस्तों, वृत्तियों का सही क्रम है, वृत्तियों का सही क्रम है प्रमाण विपर्यय विकल्प निद्रा स्मृति। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, ऑप्शन डी। वृत्तियों का सही क्रम है प्रमाण विपर्यय विकल्प निद्रा स्मृति, आपको ये याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों, हिचकी, हिचकी किसके प्रकोप से उत्पन्न होती है? तो भाई हिचकी जो हमारा श्वसन संस्थान है इसमें बाधा आने से उत्पन्न होती है। वात इसका मुख्य है, वात के प्रकोप से ये उत्पन्न होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। हठ योग में उड्डयन बंध होता है, उड्डयन बंध का संबंध है, उड्डयन बंध का संबंध कहाँ से है भाई? पेट से है। उड्डयन बंध का संबंध पेट से, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। तंत्रिका कोशिका कहलाती है नेफ्रॉन, नेफ्रॉन किडनी की छो-, सबसे छोटी इकाई है, तो तंत्रिका कोशिका कहलाती है न्यूरॉन। ये इसका राइट आंसर है, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पुशअप किस उत्तोलक का उदाहरण है? भाई थोड़ा सा घुमा के प्रश्न पूछा है, द्वितीय श्रेणी, प्रथम श्रेणी, तृतीय, बी और सी। तो भाई मनुष्य के शरीर में अधिकता कौन से लीवर की जिसे ताकत लगाता है? तीसरे प्रकार की। लेकिन पुशअप में बी और सी दोनों प्रकार के उत-, उत्तोलकों का काम होता है, आपको ये याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों, फेफड़ों की क्षमता मापने वाला यंत्र कौन सा है? स्पिग्नोमैनोमीटर से क्या होता है भाई? स्पिग्नोमैनोमीटर से रक्तचाप मापा जाता है।
और इसका जो राइट आंसर वो क्या है? Spirometer. Spirometer option D, option D spirometer इसका राइट आंसर है। फेफड़ों की क्षमता इससे मापी जाती है। भाई फेफड़ों की जो क्षमता है भाई वायु की, वो साढ़े चार से साढ़े पाँच तक है, कहीं छः तक दी गई है, आपको ये याद रखना है। बाइकस्पिड वाल्व का दूसरा नाम है अर्धचंद्रकार, ट्राइकस्पिड, मिट्रल और अरोटा। अरोटा जो क्या है भाई, वो सबसे बड़ी धमनी है, महाधमनी है। तो ट्राइकस्पिड अलग वाल्व है, बाइकस्पिड अलग वाल्व है। बाइकस्पिड का दूसरा नाम है मिट्रल वाल्व। मिट्रल वाल्व बाईं ओर होता है ये हृदय में, आपको ये याद रखना। हृदय में चार वाल्व हैं, मिट्रल वाल्व को ही बाइकस्पिड कहा जाता है भाई। पल्मोनरी वाल्व, बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड और ऑर्ट्रिक वाल्व, ये चार वाल्व हमारे हृदय में होते हैं और चार ही कक्ष होते हैं, चार ही चैम्बर होते हैं। ऊपरले कक्षों को आलिंद और निचले कक्षों को निलय कहा जाता है, आपको ये याद रखना है। फीफा, फीफा की स्थापना भाई, फीफा की स्थापना कब हुई? ये मुख्य जो विश्व का सबसे प्रसिद्ध खेल है फुटबॉल, इसमें कोई टाइम आउट नहीं होता। और भाई इसकी जो संस्था है फीफा, इसकी स्थापना हुई थी 1904 में। कहाँ हुई थी? पेरिस में हुई थी। फ्रांस की राजधानी है पेरिस। पेरिस सीन नदी के किनारे है। फ्रांस को सुर व सुराओं का देश कहा जाता है। तो वही फ्रांस और जो फीफा का मुख्यालय है वो ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। ये क्वेश्चन भी आया अभी पीछे, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में फीफा का मुख्यालय है। तो भाई इसके प्रथम अध्यक्ष कहाँ के थे? फ्रांस के ही थे, रॉबर्ट गुरिन। ये फ्रांस से संबंध रखते थे। ये इसका राइट आंसर है। 1904 में इसकी स्थापना। और भारतीय फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में। भगवद गीता के अनुसार आत्म संयम योग किस अध्याय को कहा गया है? आत्म संयम योग, ये भी थोड़ा डीपली प्रश्न है, लेकिन इसका जो राइट आंसर है वही वो षष्ठम, sixth, option C, option C, option C इसका राइट आंसर है। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है भाई। आत्म संयम योग है किस अध्याय में है भाई? ऑप्शन सी छठे अध्याय में, आपको ये याद रखना। क्रॉस वेबर टेस्ट से मापा जाता है, क्रॉस वेबर टेस्ट से मापा जाता है न्यूनतम पेशीय शक्ति, मिनिमम मस्कुलर स्ट्रेंथ, न्यूनतम मांसपेशीय शक्ति मापी जाती है। कठोपनिषद, कठोपनिषद के अनुसार योग है, ये भी थोड़ा डीपली है भाई, डीपली क्वेश्चन आए हैं इसमें योगा के। कठोपनिषद के अनुसार योग है इंद्रियों की स्थिर धारणा, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, इंद्रियों की स्थिर, स्थिर धारणा, ऑप्शन बी।
इससे अगला क्वेश्चन है, हिचकिक तकनीक संबंधित है। हिचकिक तकनीक संबंधित है ऊंची कूद में, लंबी कूद में, तिरी कूद में और गोला फेंक में। भाई डिस्कोपट और ऑर्थोडॉक्स ये और पेरियोब्राइन स्टाइल ये किसमें है? ये गोला फेंक में है। होप स्टेप जंप ये तेरी कूद में है और हिचकिक हैंगिंग और सेल स्टाइल ये लंबी कूद में है और फॉस्बरी फ्लॉप तकनीक और सीजर स्टाइल ऊंची कूद में। तो इसका जो राइट आंसर है लंबी कूद, option B long jump, option B, option B लंबी कूद। ग्रीष्म ऋतु में किस दोष का शमन होता है? ग्रीष्म ऋतु में किस दोष का यानी कि भाई कम हो जाएगा, कौन सा दोष? कफ दोष। कफ दोष किस लिए कम हो जाएगा? क्योंकि ये शीत ऋतु में प्रबल होता है। कफ, कफ दोष का शमन ग्रीष्म ऋतु में होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन भी भाई, ये भी क्वेश्चन मैं को कोई चम्मन बार ही बता चुका हूँ। ऑल इंडिया स्पोर्ट्स काउंसिल की स्थापना कब हुई भाई? उन्नीस सौ चौवन। और चम्मन बार ही मैं ये क्वेश्चन बता चुका हूँ आपको। A I C S All India Council of Sports formed in the year उन्नीस सौ चौवन ए डी ईस्वी, आपको ये याद रखना है। फाटलेक, फाटलेक शब्द है जर्मन का, यूनानी का, फ्रेंच का, स्वीडिश का। स्वीडिश का शब्द है भाई फाटलेक, स्वीडिश भाषा का शब्द है। फाटलेक प्रशिक्षण विधि क्या है भाई? फाटलेक प्रशिक्षण विधि जो सहनशीलता को विकसित करने की विधि है, इसमें कार्यक्रम पहले से निर्धारित नहीं होता। गोस्टा आलमोर ने इसे दिया था और आस्टार्ड ने इसे विकसित किया था। स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम, जहां नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। स्वीडन एक यूरोप का बहुत ही अच्छा देश है, आपको ये भी याद रखना। बता देता हूँ थोड़ा सा भाई, आपकी जो आगामी परीक्षा है उसमें जीके भी आएगी थोड़ी, इसलिए साथ साथ कोई क्वेश्चन उससे रिलेटेड भी बता देता हूँ। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम है, यहाँ नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं और शांति का नोबेल नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है। और फाटलेक का दूसरा नाम स्पीड प्ले है। और फाटलेक प्रशिक्षण विधि भाई जो सहनशीलता को विकसित करने की सबसे अच्छी विधि है ना, अच्छी विधि नहीं भाई, सहनशीलता को सबसे विकसित करने की सबसे अच्छी विधि है कॉन्टिन्यूस ट्रेनिंग मेथड, लेकिन ये भी सहनशीलता को विकसित करने की विधि है और इसमें कार्यक्रम पहले से निर्धारित नहीं होता। आगे चलते हैं दोस्तों, किस खेल में एंटीना का प्रयोग होता है? क्रिकेट में, टेबल टेनिस में, फुटबॉल में, वॉलीबॉल में। तो भाई वॉलीबॉल में इसका प्रयोग होता है। एक पॉइंट अस्सी इसकी ऊंचाई है और वॉलीबॉल के का जो कोर्ट है अठारह गुणा में नौ, अठारह मीटर लंबा और नौ मीटर चौड़ा, और अटैक लाइन और की सेंटर लाइन से दूरी तीन मीटर होती है। और जो भाई इसमें खिलाड़ी होते हैं छः प्लेइंग में और छः एक्स्ट्रा खिलाड़ी होते हैं, आपको ये याद रखना।
कौन सी भारतीय टीम उन्नीस सौ छप्पन के ओलंपिक खेलों में सेमीफाइनल में हार गई थी? फुटबॉल, बैडमिंटन, हॉकी, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर उन्नीस सौ छप्पन में भारतीय फुटबॉल टीम सेमीफाइनल में हार गई थी भाई। फुटबॉल का, आधुनिक फुटबॉल का जनक भाई इंग्लैंड है और चीन में इसे सूचू कहा जाता है और मिस्र में हारपास्टोन फुटबॉल को। और फुटबॉल विश्व का सबसे लोकप्रिय खेल है, इसमें कोई भी टाइम आउट नहीं होता। अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना 1904 में और जो भारतीय फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में। आगे चलते हैं दोस्तों। वृक्क किडनी का बाहरी भाग कहलाता है कोर्टेक्स, कोर्टेक्स ऑप्शन ए। और किडनी की अंदरी अंदरूनी सतह क्या कहलाती है? मेडुला। और नेफ्रॉन किडनी की छोटी इकाई होती है, किडनी छलनी का काम करती है, हमारे खून को से अपशिष्ट पदार्थ बाहर निकालती है। और किडनी का अध्ययन नेफ्रोलॉजी कहलाता है। और किडनी का जो आकार है सेम के बीज के आकार का होता है, 140 से 160 ग्राम इसका जो वजन होता है। और एक किडनी थोड़ी सी ऊपर होती है और दूसरी किडनी थोड़ी सी नीचे, आपको ये भी याद रखना है। और किडनी मशीन का आविष्कार कोल्फ एल्फ ने किया था। औसतन मानव के सिस्टोलिक और डायस्टोलिक रक्तचाप होता है, तो भाई सिस्टोलिक और डायस्टोलिक जो सामान्य व्यक्ति का रक्तचाप है 120 और 80 एम एम एच जी, ये नॉर्मल ब्लड प्रेशर है। स्फिग्मोमैनोमीटर द्वारा ये मापा जाता है रक्तचाप। और रक्तचाप को नियंत्रित करने में मेडुला है भाई, जो श्वसन दाब और रक्तचाप ये नियंत्रित करता है। आगे चलते हैं। फ्लैट फुट, चपटा पाँव कहा जाता है मेस्टर सिलीजिया को, प्लांटर फेटिस को, मार्टन न्यूरोमा को, पेस प्लेनियस। पीस प्लेनियस फ्लैट फुट का दूसरा नाम है, ये आपको याद रखना है, पीस प्लेनियस। आगे चलते हैं दोस्तों। आयुर्वेद का मूल ग्रंथ है, आयुर्वेद का मूल ग्रंथ है चरक संहिता। चरक संहिता आयुर्वेद का मूल ग्रंथ है। आगे चलते हैं दोस्तों। यम कहे जाते हैं, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, ये किसने दिए भी? अष्टांग योग महर्षि पतंजलि ने और योग सूत्र की रचना की। और यम में क्या क्या है? अहिंसा, सत्य, असत्य, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, ये इसका राइट आंसर है। ये यम कहे जाते हैं। यम के पांच भाग और नियम के भी पांच ही भाग हैं। आगे चलते हैं दोस्तों। ऐसी धमनी जो अशुद्ध रक्त को हृदय से लेकर फेफड़ों में जाती है, आसान क्वेश्चन है, फुफ्फुस धमनी, पल्मोनरी आर्टरीज, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, ऑप्शन बी।
आगे चलते हैं। स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी संबंधित है। क्रेशमर ने वही शरीर के का वर्गीकरण किया था, सिगमंड फ्रायड ने मनोविश्लेषणवाद का सिद्धांत दिया और हक्सले का संबंध स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी से है और यह मसलों के संकुचन से संबंधित है। आगे चलते हैं दोस्तों। मेजर ध्यानचंद का जन्म कब हुआ? मेजर ध्यानचंद का जन्म 29 अगस्त 1905 में हुआ। ये 16-17 वर्ष की आयु में ही भारतीय आर्मी में भर्ती हो गए और ये तीन ओलंपिकों में 1928, 32 और 36 में इन्होंने भाग लिया और 1936 में ये कप्तान रहे और भारतीय टीम को तीनों बार विजेता बनाने में इनकी प्रमुख भूमिका रही। इन्हें 1928 में हॉकी विजार्ड से नवाजा गया। हॉकी का जादूगर द गोल इनकी जीवनी है और इनके पुत्र का नाम अशोक दीवान, वो भी हॉकी के अच्छे खिलाड़ी रहे। और मेजर ध्यानचंद स्टेडियम दिल्ली में भी और लखनऊ में भी है, आपको ये याद रखना। भाई इनसे हिटलर इतना प्रभावित हुए थे, जो जर्मनी के चांसलर थे, उन्होंने अपनी सेना में इन्हें उच्च पद प्रदान करने की घोषणा की थी, ऑफर किया था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। सोमेटोट्रोपिन हार्मोन किसके लिए है? जनरल ग्रोथ ऑफ बॉडी, घेंघे रोग के लिए, वॉइस ऑफ ह्यूमन बीइंग, इनमें से कोई नहीं। घेंघा रोग मानव की आवाज़ सामान्य वृद्धि के लिए। सोमेटोट्रोपिन हार्मोन वृद्धि हार्मोन है, वही सामान्य वृद्धि के लिए है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। स्वीडिश जिम्नास्टिक के जन्मदाता थे। जिम्नास्टिक का जनक जर्मनी को कहा जाता है भाई, और स्वीडिश जन्म जिम्नास्टिक के जन्मदाता कौन थे? Pan Henrik Ling. Pan Henrik Ling, option B इसका राइट आंसर है। आपको ये याद रखना। और पैन हेनरिक लिंग को ही मसाज का जनक कहा जाता है। आगे चलते हैं भाई। खो खो खेल का मैदान कितना होता है? उनतीस गुणा सोलह, अट्ठाईस गुणा सोलह, सत्ताईस गुणा सोलह। पहले था उनतीस गुणा सोलह, अब है लेकिन सत्ताईस गुणा सोलह मीटर। खो खो में नौ खिलाड़ी खेलते हैं और तीन एक्स्ट्रा होते हैं और चार पारियां होती हैं, दो एक टीम की, दो एक टीम की। चेजर, रनर, डोज, ये शब्दावली किससे है भाई? खो खो से। डोज तो भाई बहुत गेमों में है, लेकिन चेजर है, रनर है, ये खो खो से हैं। पोल डाइव है, पोल डाइव का संबंध खो खो से है। और आपको बताना भाई कमेंट में भाई वर्तमान में खो खो मैच की अवधि क्या है, आपको ये याद रखना। वाइटल कैपेसिटी, फेफड़ों की कुल क्षमता मापने का सूत्र है tidal volume plus complementary air plus supplementary air. Option A इसका राइट आंसर है भाई। वाइटल कैपेसिटी स्पायरोमीटर द्वारा यह मापी जाती है। मेरुदंड के तिरछे झुकाव को कहते हैं sideward curve curve of spine Sideward curvature of spine is called. मेरुदंड के तिरछे झुकाव को कहते हैं स्कोलियोसिस। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। कोहनी व घुटने में किस प्रकार का जोड़ पाया जाता है? ग्लाइडिंग ज्वाइंट गर्दन में, पिवट ज्वाइंट गर्दन में है भाई, ग्लाइडिंग ज्वाइंट ये कलाई में है, और हिंज ज्वाइंट ये कहाँ पर है भाई? घुटने व कोहनी में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ऑप्शन सी। और जो गेंद गट्टा जोड़ है वो कहाँ है भाई? गेंद गट्टा जोड़ बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट कंधे और कूल्हे में। आगे चलते हैं दोस्तों। ग्लूकोज ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित रहता है, वृक्क में, किडनी में नहीं भाई, अस्थि में नहीं, अग्नाशय में नहीं, लीवर में। तो इसका राइट आंसर है लीवर में, ऑप्शन डी। तो दोस्तों ये इस एग्जाम के 50 क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए हैं, 50 क्वेश्चन मैं अगली वीडियो में करवाऊंगा। तो ये जो क्वेश्चन है आपकी आगामी परीक्षा यूपीएलटी ग्रेड की, हरियाणा स्टेट की, राजस्थान की और भी अन्य जो स्टेट की परीक्षाएं फिजिकल एजुकेशन की, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। लगातार जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आगामी वीडियो मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।